नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके Ndc निःशुल्क क्लासेस में। तो दोस्तों हम संधि की नेक्स्ट क्लास लेते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं आज सैटरडे है और कल है रविवार। रविवार को जो ऑफलाइन टेस्ट सीरीज है उसका सेकंड पेपर होने वाला है, जो बीकानेर में ऑफलाइन होगा। दो सेंटर रखे गए हैं। पिछले पेपर को मैंने आप सबसे शेयर किया था, बहुत ज़बरदस्त या यूँ कहूँ हंड्रेड परसेंट फीडबैक था। बड़े-बड़े जो, अ, विद्वान टीचर्स हैं, अध्यापक हैं, जब उनको भी स्टूडेंट्स ने बताया कि सर ये पेपर कैसा है, तो उन्होंने भी यही फीडबैक दिया कि नहीं बिल्कुल बहुत अच्छा टेस्ट है और आप इसे ज्वाइन रखिए लगातार। टेस्ट सीरीज़ का क्या फ़ायदा होता है हर सेलेक्टेड स्टूडेंट से पूछ सकते हैं। जो लोग टेस्ट सीरीज़ को इग्नोर कर रहे हैं रियल में ऐसा मत कीजिए, ये मेरा व्यक्तिगत निवेदन है। क्यों है, देखिए इक्यावन रुपए की टेस्ट सीरीज भी स्टार्ट कर रखी है हमने, वो प्रैक्टिस सेट है, आप टॉपिक पढ़ो, प्रैक्-, प्रैक्टिस करो, टॉपिक पढ़ो, प्रैक्टिस करो। लेकिन ये होता है एक मूल्यांकन, ऐसा मूल्यांकन कि हम जो भीड़ है उसमें हमारी रैंक कौन सी आती है, हम किस रैंक पर सेलेक्ट होते हैं। तो निश्चित रूप से अगर ऑफलाइन टेस्ट सीरीज अगर बीकानेर से हो तो निश्चित रूप से ऑफलाइन टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कीजिए, इसको इग्नोर न करें। फिर भी अगर बीकानेर से बाहर हो, भरतपुर, अलवर, जोधपुर, राजस्थान के किसी भी जिले से हो, आप नहीं आ सकते हैं, तो हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन पर स्टोर में जाएंगे और वहां पर इक्कीस पीडीएफ पेपर, इक्कीस पीडीएफ पेपर नाम से SST REET, SST, science REET, second grade Hindi, second grade GK, चार टेस्ट सीरीज चल रही है, बहुत ज़बरदस्त है। वहां पर आपको पीडीएफ पेपर मिलता है और उस पीडीएफ पेपर को आपको ओएमआर सीट पर हल करना होता है और हल करने के पश्चात आप जो है हमें, अ, फीडबैक बताएंगे। क्लियर बात है कि वास्तव में, आ, वो ओएमआर सीट को वो फोटो खींच के भेजेंगे और उससे संबंधित मैं कुछ सूचनाएं और भी डाल दूंगा। तो दोस्तों जो भी सूचना मैं ऐप पे डालूं उसे ध्यान से देखा कीजिए। कई बार सूचना डालने के बाद भी वैसे ही फोन आते हैं, सर ये तो ये मैंने सूचना पहले दे दी है, तो उस सूचना को बार बार न पूछें। और इस टेस्ट को वास्तव में अभी तक भी समय पड़ा है, कल शाम साढ़े चार बजे पेपर स्टार्ट होगा, तो साढ़े चार से साढ़े सात तीन घंटे पेपर चलेगा। आप उसके लिए अभी से तैयार रहें और जी जान लगा दें। ऐसा ना सोचे कि टेस्ट सीरीज है, ये वास्तव में मूल्यांकन पेपर है। इसमें अगर आप टॉप पे रहते हो तो यकीनन आपको लगेगा कि वास्तव में टॉप पे रहना क्या होता है। और आज मैं ऑफलाइन टेस्ट सीरीज में जो टॉप टेन हैं उनके नाम भी, अ, एक वीडियो के माध्यम से शेयर करूंगा, ताकि पता चले कि नहीं वास्तव में लोगों की तैयारी कैसी है। क्लियर बात है? चलिए अब आगे चलते हैं। नियम नंबर फोर। तो हमने कल जो लास्ट नियम किया था वो किया था कि अगर म के बाद में अगर कोई भी क से लेकर म, म को छोड़कर वर्ण आता है तो फिर वहां पर क्या होता है, वो अपने पांचवें में बदल जाता है। ये नियम हमने पिछली क्लास में कर लिया है, तो मैं शॉर्ट में बताऊंगा। और अगर अंतस्थ या ऊष्म आ जाते, ऊष्म आ जाते हैं तो उस कंडीशन पे अनुस्वार आ जाता है, तो ये भी हम कर चुके हैं। अब हम करते हैं नेक्स्ट नियम नंबर चार। नियम नंबर चार क्या कहता है कि अगर, अगर म के बाद म आ जाए, क्या आ जाए, अगर म के बाद म आ जाए तो क्या हो जाएगा, मम हो जाएगा। कैसे? जैसे समधन मान, तो क्या हो जाएगा? सम्मान। ये नियम हम शायद कर चुके हैं, मैं शॉर्ट में अपना देता हूं। सम धन मति क्या हो जाएगा? सम्मति। समधन मोहन सम्मोहन। समधन मेलन क्या हो जाएगा? सम्मेलन। तो अगर म के बाद म आए तो मम हो जाता है। एक तो ये नियम है। उसके बाद में एक अगला नियम और भी है। वो अगला नियम क्या है कि अगर, अगर म के बाद स्वर आए, म के बाद स्वर आए तो जो म होगा वो स्वर सहित हो जाएगा, बिल्कुल उसमें वो स्वर जो है वो जुड़ जाएगा। कैसे? जैसे समधन आचार क्या हो जाएगा? समाचार। ऐसे ही वाम धन आचार क्या हो जाएगा? वामाचार, है ना। ऐसे ही त्वम धन एव तो क्या हो जाएगा? त्वमेव। तो ये भी एक छोटा सा नियम है कि अगर म के बाद कोई स्वर आए तो वो स्वर उस म में ऐड हो जाएगा। तो ये दो नियम हो गए। अब अगला नियम की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये दो नियम है। देखो संधि कोई जरूरी नहीं है कि हम टेंशन लेके करें, हम इजी वे में भी कर सकते हैं, ठीक है। और संधि में जब मेन टेस्ट होगा, और मैंने आपको कहा था इसी वीक, इसी सप्ताह आपका एक बहुत बड़ा टेस्ट होने वाला है, उस टेस्ट के लिए आप लोग तैयार रहें, बहुत ज़बरदस्त टेस्ट होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा, अ, कब होगा वो मैं दो, दो दिन पहले बता दूंगा आपको। तो लगातार अगर क्लास आप ज्वाइन कर रखे हैं तो आपको पता चल जाएगा टेस्ट का, है ना। चलिए अब ये अगला है कि सम उपसर्ग के बाद, हाँ जी, नियम नंबर छः, नियम नंबर छः क्या कहता है? अब की बार पूरा सम है। सम के बाद अगर क्री धातु से बने हुए शब्द आते हैं, क्या आता है? क्री धातु, जैसे करण, कृत, कार, कृति। तो अगर इस प्रकार के सम के बाद अगर क्री धातु से बने हुए शब्द आते हैं तो क्या होता है? ये जो म होता है ये तो बदल जाता है अनुस्वार में, म तो बदल जाता है अनुस्वार में, और, और स का आगम हो जाता है, स का आगम होता है। जैसे समधन कार, तो म का तो अनुस्वार हो जाएगा, स का आगम हो जाएगा संस्कार। समधन कृति क्या हो जाएगा? संस्कृति, क्योंकि म का तो अनुस्वार हो जाएगा, स का आगम हो जाएगा। समधन कृत क्या हो जाएगा? संस्कृत। समधन संस्करण, ठीक है। तो एक नियम तो ये होता है कि अगर सम के बाद क्री धातु से बना हुआ शब्द आ जाए तो ऐसी कंडीशन पे म अनुस्वार में चला जाएगा और स सड़क का आगम हो जाएगा। ये नियम होता है। ठीक है, एक ऐसा नियम और भी है, वो मैं आपको यहीं बता देता हूं। वो नियम ये है, नियम नंबर सात। नियम नंबर सात क्या कहता है? देखो, नियम नंबर सात कहता है अगर परि उपसर्ग के बाद कार वही क्री धातु से बने हुए शब्द, ठीक है, अगर क्री धातु से बने हुए शब्द आए तो इन दोनों के बीच में ष षटकोण का आगम हो जाएगा। ठीक है, जैसे परिष्कृत, जैसे परिष्कार, क्या हो जाएगा? परिष्करण। ठीक है, तो ये एक नियम और है जिसमें ये कहा जाता है कि अगर परि उपसर्ग के बाद आ जाए तो फिर क्या हो जाता है? ष षटकोण का आगम हो जाता है। तो ये नियम नंबर छह और ये नियम नंबर सात है। नियम नंबर छह और नियम नंबर सात, ये दोनों नियम हो गए। देखो, सरल सरल तरीके से अगर संधि करें, भाई मैंने तो आ, हमेशा ये है कि कंफ्यूजन दूर करने का प्रयास किया है कि आप इजी तरीके से जो चीज़ कर सकते हो उसको ज़्यादा क्लिष्ट बनाने की आवश्यकता भी नहीं है। ठीक है, उसे क्लिष्ट बनाने की आवश्यकता नहीं है। देखो दोस्तों, जिन्होंने हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन पर टेस्ट सीरीज ले रखी है जो इक्यावन रुपये वाली, वो प्रैक्टिस सेट है, उनको भी हम आगे चलकर अपडेट करेंगे। लेकिन आप ये सोच के देखें कि जो ये जो टेस्ट सीरीज हो रही है अभी, ये भी लगभग शायद 399 के आसपास की होगी। आप इसे ज़रूर ज्वाइन करें अगर कर सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि कुछ लोग क्या करते हैं, थोड़ी सी दिक्कत रखते हैं। जैसे वो क्या करते हैं, ये इतने में आई ये ले ली, फिर ये इतने में आई ये ले ली, फिर क्या सर आपके का, काव्य शास्त्र का कोर्स ये ले लिया, ठीक है सर आपके रीट का कोर्स ये ले लिया, इस तरह से लेते हैं। तो इस तरह से सारे रुपए भी मतलब रुपए भी वहीं पर लग जाते हैं और बहुत कुछ उनका अधूरा रह जाता है। फिर हर छोटी से छोटी चीज़ लेनी, जैसे जो कॉम्बो कोर्स हमने मतलब देखा है, combo course Hindi point application पर कॉम्बो कोर्स है, उसमें क्या है, उसमें देखो, उसमें स्कूल व्याख्याता, उसमें स्कूल व्याख्याता का कोर्स भी पूरा है, ठीक है, साथ में सेकंड ग्रेड की हिंदी का कोर्स भी पूरा है, ठीक है, उसके अलावा रीट जो व्याकरण जो मेन एग्जाम तक वो भी इसमें शामिल है, और स्कूल व्याख्याता हो गया, सेकंड ग्रेड हो गया, रीट व्याख्याता हो गया, है ना, और स्कूल व्याख्याता, सेकंड ग्रेड, रीट। इसके अलावा जो ये आ, स्कूल व्याख्याता की जो टेस्ट सीरीज है, स्कूल व्याख्याता की दोनों टेस्ट सीरीज कौन सी, एक इक्यावन रुपये वाली और एक तीन सौ निन्यानवे बहुत जल्द स्टार्ट होने वाली है, ये हुई नहीं अभी तक। और इसी तरह सेकंड ग्रेड की जो दो टेस्ट सीरीज हैं, एक इक्यावन वाली और एक तीन सौ निन्यानवे, ये दोनों भी फ्री। तो सोचिए एक कॉम्बो कोर्स में जब आपको सब कुछ, यानी कॉम्बो का मतलब है हिंदी से संबंधित आपको कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं परचेज करना। तो आप यहाँ इस तरह से कई बार क्या स्टूडेंट्स जो होता है थोड़ा लालच में क्या करता है, खराब कर देता है खुद को, पैसे भी खराब कर देता है और वो बहुत सी चीज़ों से वंचित रह जाता है। इसलिए मैं राय देता हूँ कि अगर आपको लेना ही है तो आप इस कॉम्बो कोर्स को खर्च करें ताकि इसमें सब कुछ आ जाएगा और इसमें तीन एग्जाम पूरे क्लियर होंगे, सेकंड ग्रेड, इसके अलावा रीट और इसके अलावा व्याख्याता, इसके अलावा व्याख्या, ये तीनों एग्जाम से संबंधित जो भी डाटा हिंदी पॉइंट पर आएगा वो आप लोगों को निःशुल्क मिलेगा, वो आप लोगों को बिल्कुल निःशुल्क मिलेगा। तो आप ऐसी कंडीशन पे बिल्कुल भी ना करें कि मतलब पैसा भी खराब हो जाए वगैरह, लेकिन फिर भी किसी को केवल टेस्ट सीरीज लेनी है तो वो तीन सौ निन्यानवे जो अभी ऑफलाइन टेस्ट सीरीज चल रही है उसे ले सकता है, है ना, ठीक है। तो वो लोग जो हैं, वो साथी जो हैं, थोड़ा सा देखो, मैं ये नहीं चाहता, मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता कि किसी का भी अनावश्यक रुपया खराब हो। देखो रुपया, हम सब रुपये के पीछे दौड़ रहे हैं, बिल्कुल हम सब चाहते हैं दो रुपया कमाएं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आ, किसी का अनावश्यक पैसा खर्च करवाया जाए। देखो आ, जब तक मेरे लाभ में आपकी हानि नहीं है तब तक तो वो मेरा लाभ लाभ है। अगर आपकी हानि करके मेरा लाभ कमाऊँ तो वो लाभ मारवाड़ी में कहते हैं कि उस पर धूड़ है, मिट्टी है, है ना, वो किसी काम का नहीं। तो आप लोग थोड़ा अनावश्यक जो है वो पैसे खर्च ना करें, सोच समझ के लेवें कि हाँ मुझे ये चीज़ चाहिए, मुझे यही चीज़ लेनी है। आपको लगता नहीं आप वास्तव में नेट जे आर एफ, कुछ स्टूडेंट्स आते हैं नेट जे आर एफ किए हुए हैं, कुछ टीचर्स लगे हुए हैं, फिर भी वो कहते हैं नहीं सर एक बार एक साथ दे दो ताकि मैं बार बार झंझट नहीं हूँ। तो आप अगर कोई सेकंड ग्रेड ले रहा है, कोई फर्स्ट ग्रेड ले रहा है, तो मैं उनको कहता हूँ कि आप अगर एम ए कर रखी है आपने तो आप कॉम्बो लें, हो सकता है एग्जाम बहुत आगे चला जाए, मान लो इस साल में चुनावी साल है, पेपर करवाए नहीं करवाए, हो सकता है करवा भी ले, दोनों बातें, और मान लो दोनों पेपर में बीच में अंतर आ जाए, तो ऐसी कंडीशन पे आपको नुकसान नहीं झेलना पड़े। इस कारण से मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप लोग कॉम्बो पैक लें, उसमें आपको निश्चित रूप से फ़ायदा होगा। और कंटिन्यू तीनों एग्जाम में आप बैठोगे, मैं जानता हूँ सब बैठेंगे, तो उसमें आपको फ़ायदा होगा कि चलो हाँ ये चीज़ नहीं आ रही, ये चीज़ हम फट से वीडियो में देख लेते हैं, चलो आज थोड़े सारे पेपर हल करते हैं, आज के डेट में एक साथ ही सारे हल कर देते हैं, तो बहुत फ़ायदा होगा। तो आप लें तो कॉम्बो कोर्स लें, आपको उससे निश्चित रूप से फ़ायदा मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो आगे चलते हैं। <clears throat> चलिए, तो अगला नियम हम लेते हैं। देखिए ये कहता है ई उ स्वरों के बाद स व्यंजन आने पर संधि की स्थिति में स। बहुत अच्छा छोटा सा नियम है। ये क्या कहता है, ई उ के बाद अगर स व्यंजन आता है तो वो संधि की स्थिति में श में बदल जाएगा, श में बदल जाएगा। क्लियर बात है? अगर श आता है तो श में बदल जाएगा। अब इसको चाहे हलंत युक्त कर लो, आधा होगा तो हलंत युक्त आएगा और पूरा होगा तो स्वर मिला हुआ आएगा। जैसे मैं एक छोटा सा उदाहरण लिखता हूं, नी धन सेध। अब नी में क्या है, ई है और पीछे क्या है, से। तो जब हम इसे इसकी संधि करेंगे तो क्या हो जाएगा, निषेध हो जाएगा, हो जाएगा निषेध। ठीक है, ऐसे ही निषेध हो गया। उसके बाद में देखो अभी धन सिक्त, तो क्या हो जाएगा, अभिषि सॉरी अभिषिक्त, है ना, अभिषिक्त षटकोण हो जाएगा। अच्छा ये पूरा आएगा और अभिषिक्त, ठीक है, आधा सा, ठीक है। उसके बाद अभिधन सेक, अभिषेक, सुधन स्मिता, सुष्मिता, सुधन समा, सुषमा, ठीक है। ऐसे ही प्रतिधन सेध क्या हो जाएगा, प्रतिषेध, ठीक है। विधन साध क्या हो जाएगा, विषाद। और भी अच्छे एग्जाम्पल देख लेते हैं। हम्म, हाँ, एक ये दो अच्छे एग्जाम्पल, जैसे उपनी धन सद, उपनिषद।
ऐसे ही परिधन सद क्या हो जाएगा? परिषद। तो ये इस प्रकार के एग्जाम्पल हैं। ये कहते हैं कि अगर ई या ऊ के बाद में, या फिर इन्हें जब तोड़ो आप तो ये देख लो ष षटकोण से पहले अगर ई या ऊ है तो तोड़ते समय वो जो स षटकोण है वो स सड़क में चला जाएगा, है ना। तो पति, प्रतिधन सेद प्रतिषेध विधन साध विषाद, इस प्रकार से याद रखें। अगर ई ऊ के बाद स आए तो स ष षटकोण में बदल जाएगा। इसमें कुछ अपवाद आ जाते हैं, कुछ अपवाद आ जाते हैं। अपवाद क्या है? जैसे युधि धन स्थिर, तो अब ये क्या हो जाएगा? अपवाद, ये भी अपवाद नहीं है बल्कि ये अलग नियम में आ जाएंगे, ठीक है। अपवाद तो नहीं है क्योंकि कारण क्या है इसमें आप देख सकते हैं, हम लिख लें एक साथ। इसमें श के साथ ये भी बदल रहा है युधिष्ठिर, ठीक है। जैसे आ, एक दो शब्द और हैं, हम्म, प्रतिष्ठान निष्ठुर है, ये भी देखिए प्रतिधन स्थान, ये दो, ये एग्जाम्पल हालांकि एक अलग नियम में आते हैं, फिर भी यहां देख लो आप प्रतिष्ठान, ये दोनों एग्जाम्पल एक और है, ये अलग नियम में भी आते हैं। निष्ठुर, ये अपवाद, इसे अपवाद कहना अनुचित होगा। क्यों अनुचित होगा? क्योंकि, क्योंकि इसमें निश्चित रूप से ष षटकोण हो रहा है। अब ये जो थ बदल रहा है तो ये अलग नियम के तहत बदल रहा है। हाँ, इसमें हम यूं कह सकते हैं कि कहीं-कहीं संयोग होते हैं तो उस चीज को हम कह सकते हैं, जैसे आ, वी धन सर्ग, अब इसमें क्या होगा, स षटकोण नहीं बदलेगा, क्या हो जाएगा, वी धन सर्ग। जैसे अनुधन सार, क्या हो जाएगा, अनुसार, विधन सर्ग विसर्ग अनुसार, विधन स्मरण, तो क्या हो जाएगा, विस्मरण, ठीक है, विसर्ग हो गया, विस्मरण हो गया, और इसके अलावा अनुसार हो गया। एक और लिख लो, चलो, विसर्जन, विधन सर्जन। तो ये जो शब्द हैं ये सारे कैसे शब्द हैं, ये संयोग वाले हैं। ये तो हम अलग नियम में फिर भी काउंट कर सकते हैं, युधिष्ठिर, प्रतिष्ठान, निष्ठुर। बाकी आप देख सकते हैं विधन सर्ग विसर्ग, अनुधन सार अनुसार, विधन स्मरण विस्मरण और विधन सर्जन विसर्गन। तो इसमें कुछ ऐसे संयोग हैं जहां पर वो चीज काम नहीं करती है, बिल्कुल भी नहीं करती है, ठीक है।
इनको अपवाद क्यों कहा गया उसके पीछे भी अब कारण बताऊंगा आपको, है ना, उनके पीछे भी कारण बताता हूं। ये मिटा दूं ऊपर वाला, ठीक है, इसे मिटा देते हैं। अगले नियम में इसका कारण बताते हैं। देखो, जो अपवाद होते हैं ना, उन अपवादों में हमेशा टुकड़े ही पूछते हैं। जैसे रामायण है, नारायण है, प्रौढ़ है, बिंबोष्ठ है, अधरोष्ठ है, इनमें कभी संधि नहीं पूछते हैं। इनमें कहते हैं कि इनका सही टुकड़ा कौन सा होगा, है ना। तो ये चीज होती है। जैसे अब अगला नियम है कि अगर श के बाद क्या आ जाए, त या थ आ जाए, अगर श के बाद त या थ आ जाए तो त जो है वो ट में बदल जाएगा और थ जो है वो ठ में बदल जाएगा, है ना। श के बाद त या ठ आए तो परिवर्तन करते समय क्या आ जाएगा, परिवर्तन के बाद में ट या ठ आ जाता है। जैसे अब इसमें आप देखो, अच्छा ये जो श है, ये श, अब इसमें हम कंफ्यूज, कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। जैसे देखो, उत्कृष्ट धन त, तो श के बाद त आया है तो क्या हो जाएगा, उत्कृष्ट। ऐसे ही विष धन था, क्या हो जाएगा, विष्ठा। विष धन ठा, विष्ठा। ऐसे ही ईश धन त, ईष्ट, क्या हो जाएगा, ईष्ट। शश धन ती, क्या हो जाएगा, षष्टी। शश धन थ, षष्ठ। ठीक है, और भी जैसे मान लो, हम्म, ठीक है, ये भी अच्छा उदाहरण है वैसे। ऋष धन, कौन सा शब्द है, हाँ, रिष्ट, त, रिष्ट। ठीक है, तो ये सारे उदाहरण जो हैं इस नियम के हैं कि अगर श के बाद में त या थ आए तो जो त है वो ट में जाएगा, थ है जो ठ में जाएगा। ये इस नियम को भी आप थोड़ा ध्यान में रखना। ठीक है, नेक्स्ट नियम लेते हैं। देखो, इससे मतलब एक साथ एक से एक जैसे जुड़े हुए नियम है ना, वो एक साथ ले लेते हैं। फिर वो एक बड़ा नियम है, वो दो बड़े नियम हैं। कौन से बड़े नियम, जिसमें हम देखते हैं कि कंफ्यूजन होता है, कहाँ होता है वो कंफ्यूजन, वो कंफ्यूजन होता है सर त आएगा या उत आएगा या उद आएगा, तो उसको लेकर जो दिक्कत है वो भी मैं आपको एक साथ बताऊंगा। पहले हम लेंगे, हाँ ये ले लेते हैं पहले नियम। देखो, अगर कोई स्वर हो, र हो, श हो और उसके बाद न आए। अब ये जो ये तीनों हैं, हालांकि कहते हैं कि तोड़ते समय प-, संधि से पहले, लेकिन ऐसा कोई नियम नहीं, ये दोनों उससे ठीक पहले भी आ सकते हैं। अगर न इनके बाद अगर न आ रहा है तो वो न जो है वो ण में बदल जाएगा, ण में बदलेगा। कैसे बदलेगा? देखो हमने लिखा कृष्ण धन न, तो श आगे आया इस बार, तो क्या हो जाएगा? कृष्ण। ऐसे ही देखो हम लिख दें मर धन न, तो र आगे आया है मरण। ऐसे ही भर धन न, क्या हो जाएगा? भरण हो जाएगा। परिधन नाम, स्वर आया इस बार तो परिणाम, परिधन मान। अब देखिए ये जरूरी नहीं है कि प्लस के तुरंत बाद न आए, कई बार यहां पर भी आ सकता है, ये ना बाद में भी आ सकता है, बाद में भी आएगा तो भी यही होगा। परिमाण क्या हो जाएगा? परिमाण। जैसे प्र प्लस मान क्या हो जाएगा? प्रमाण। अब देखो ये लास्ट में आ रहा है, आ रहा है कि नहीं आ रहा है? जैसे आप सब पढ़ते हैं राम धन अयन, तो न कितना लास्ट में है यहाँ, लेकिन फिर भी ये क्या हो जाएगा? रामायण। नारा प्लस अयन क्या हो जाएगा? नारायण। ठीक है, ऐसे ही प्रणेता प्रण प्राण, हाँ ये भी अच्छे हैं। प्रधन नेता क्या हो जाएगा? प्रणेता। प्राधन न क्या हो जाएगा? प्राण। प्रधन न क्या हो जाएगा? प्रण। तो ये देखो कोई स्वर र श इनके बाद अगर न आए, चाहे वो कहीं पर भी आए, तो ऐसी कंडीशन पे क्या होगा? न जो है वो ण में बदल जाएगा, जिसके मैंने आपको काफ़ी उदाहरण बता दिए। जैसे आप लिखना चाहो तो री धन न क्या हो जाएगा? ऋण। तो ये सारे नियम होते हैं और ये नियम काम भी करते हैं, आपको उसका ध्यान भी रखना पड़ेगा। समझ आ गया? उम्मीद करता हूँ समझ आ रहा होगा बढ़िया तरीके से। और टेस्ट के लिए मैं फिर बोल देता हूँ, एक ऑनलाइन टेस्ट मैं करवा रहा हूँ एक दो, दो चार दिन में, यानी इस, आज सैटरडे है, नेक्स्ट सैटरडे से पहले आपका एक ऑनलाइन टेस्ट होगा, बहुत ज़बरदस्त टेस्ट होगा। उसमें समास, संधि, उपसर्ग जितने भी अब तक, सॉरी उपसर्ग नहीं, जो टॉपिक नहीं हुए हैं वो तो होंगे नहीं, और जो अब तक हो चुके हैं वो सारे टॉपिक जो है मैं वो करवाने का प्रयास करूंगा। ठीक है, उन टॉपिक को कवर करके सौ, सौ क्वेश्चन का टेस्ट लेंगे और स्पीडली लेंगे। निश्चित रूप से एक सवा, एक सवा घंटे, डेढ़ घंटे की क्लास हम जरूर लेंगे। ठीक है, चलिए अगला नियम भी बड़ा अच्छा है कि अ आ और अ आ, हम्म, ठीक है, अच्छा, अच्छा उदाहरण है, ठीक है। अ आ ई और उ के बाद अगर क्या आ जाए, छा आ जाए तो च का आगम होगा। तो कहाँ क्या होगा, च का आगम होगा। जैसे आधन छादन, तो आ है उसके बाद छ आया है तो च का आगम। आच्छादन, वृक्षधन छाया, वृक्ष छाया, ऐसे ही तरुधन छाया, तरुच्छाया, ऐसे ही छत्रधन छाया, छत्र छाया, ये भी लिख लिया आपने। इसके अलावा देखो, हाँ इसके अलावा देखो आप, अच्छा शब्द है मुख धन छवि, मुख छवि, ठीक है। ऐसे ही प्रतिधन छाया, प्रतिच्छाया, ऐसे ही अनुधन छेद, अनुच्छेद, परिधन छेद, परिच्छेद, है ना। ऐसे ही विधन छेद, विच्छेद, ठीक है। और चलो ये भी लिख ले, आपको लिखा दूँ क्या ये भी, हाँ ये अच्छा उदाहरण है, एक छत्र अनुच्छेद, ये भी देख लो, दो उदाहरण और है मेरे पास। एक धन छत्र, एक छत्र और अंग धन छेद, अंग छेद। तो ये एक नियम है जो नियम कहता है अ आ ई उ के बाद अगर छ आ जाए तो च का आगम होगा। तो किसका आगम होगा, च का आगम होगा। और ये सारे उदाहरण बहुत इंपॉर्टेंट उदाहरण हैं। आप निश्चित देखो, मैं नहीं जानता कि आप में से कितने नोट्स बना रहे हैं, नहीं बना रहे हैं। मैं जानता हूं कि मेरी क्लास जो है कल वाली फिर मिस हो गई, क्योंकि वास्तव में थोड़ा समय का अभाव था। आज ये क्लास जो है वो मैं अभी दिन में स्कूल से आते, तुरंत स्कूल से आते ही मैंने बस चाय पी के और सीधा रिकॉर्ड करना स्टार्ट किया। मेरा प्रयास यही रहता है कि आप लोगों को, आप लोगों की नियमितता नहीं टूटे, लेकिन आप सब जानते हैं कि पहली प्राथमिकता हमारे लिए जो हमारा विद्यालय है वो हमारी पहली प्राथमिकता है, हमें उनको साथ में लेकर चलना होगा, है ना। तो पहली प्राथमिकता हमारा वही है। और अभी तो बोर्ड के, अ, सॉरी होम बोर्ड चल रहे हैं, एग्ज़ाम चल रहे हैं, तो रिजल्ट वगैरह काफ़ी काम रहता है और जहाँ स्टाफ कम होता है तो थोड़ी सी समस्या रहती है। तो आप थोड़ा सा कोऑपरेट करें, रेगुलर रहें और प्लीज़ आप दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहें, क्योंकि, अ, मैं जानता हूं कि रेगुलर नहीं आने के कारण जो है व्यूज़ वगैरह कम आने लग गए, स्टूडेंट्स कम देखने लग गए। लेकिन अगर आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करोगे तो निश्चित रूप से फिर से हमारे पास स्टूडेंट्स की गैदरिंग होगी और बढ़िया तरीके से देखेंगे। तो please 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 cooperate with me and support please, है ना। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।